हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करते हैं इतिहास के तेईस सौ प्रश्नों की श्रृंखला का ये भाग पचास है और अभी हम आपका देख रहे थे मध्यकालीन इतिहास। तो आज हम मध्यकालीन इतिहास में आपका बाबर शुरू करेंगे मुगल में, ठीक है? तो वीडियो शुरू करने से पहले थोड़ा सीरीज़ के बारे में बता दूँ। ये जो सीरीज़ चल रही है इसमें मैंने आपका टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करवाया और हम लोगों ने यहाँ पे Ancient History के जितने भी टॉपिक हैं सारे देख लिए हैं। तो ये जो सीरीज़ है आपके जितने भी संभावित एग्जाम हैं, जैसे कि LT grade, TGT, PGT, first grade या हिस्ट्री से रिलेटेड जितने भी एग्जाम हैं, सभी एग्जाम के लिए सीरीज़ काफ़ी उपयोगी है। और इसकी मैंने आप इसकी जो ये जो सीरीज़ चल रही है इसकी मैंने प्लेलिस्ट बना दी है history 2300 question series करके। आप वहाँ से जाके पिछले सारे वीडियोस देख सकते हो, सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, खानजादा बेगम बहन थी। ए ऑप्शन आपका बाबर की, बी ऑप्शन हुमायूं की, सी ऑप्शन अकबर की और डी ऑप्शन है जहांगीर की। तो ये किसकी बहन थी? ये बाबर की बहन थी। इनके बारे में थोड़ा बता दूं तो ये जो खानजादा बेगम जो थी ये बाबर की बड़ी बहन थी और इनके बारे में ये कहते हैं कि महीम बेगम यानी कि बाबर की पत्नी, महीम बे, बेगम कौन थी? बाबर की जो पत्नी थी, उनकी मृत्यु के पश्चात इनको, ये जो खानजादा बेगम है, इनको बादशाह बेगम की उपाधि से सम्मानित किया गया था। किससे? बादशाह बेगम की उपाधि से, बादशाह बेगम की उपाधि से इनको सम्मानित किया गया था। और ये जो खानजादा बेगम है इनके बारे में ये भी कहते हैं कि इन्होंने हुमायूं और उसके भाइयों के बीच समझौता कराने का प्रयास किया था, लेकिन वो असफल रहा था। ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> निम्नलिखित में से कौन बाबर की माता थी? ए ऑप्शन है कुतलुग निगार खानम, बी ऑप्शन है माहम बेगम, सी ऑप्शन है मरियम ए मकानी और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ए, कुतलुग निगार खानम। बाबर का मूल नाम क्या था? तो बाबर का जो मूल नाम था वो जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। उसका जन्म कब हुआ था? तो चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को। और उनकी माँ कौन थी? ये कुतलुग निगार खानम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। ए ऑप्शन आपका 1524, बी ऑप्शन है 1525, सी ऑप्शन है 1526 और डी ऑप्शन है 1527। तो पता ही होगा कब हुआ था, पूरा बता दूं तो 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को। आजकल एग्जाम में डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो ये आप ध्यान रखना। इक्कीस अप्रैल अप्रैल 1526 ईस्वी को हुआ था। थोड़ा बाबर के बारे में बता दूं तो ये जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था वो बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था। किसके किसके मध्य हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था।
और इसी युद्ध में बाबर ने सर्वप्रथम, मतलब पानीपत के प्रथम युद्ध में ही सबसे पहले बाबर ने तुगलुम तुग तुलुगमा विधि तथा उस लिख देती हूँ मैं, तुलुगमा विधि या उस्मानी या रुधि रूमी विधि का प्रयोग किया था। तुलुगमा विधि, उस्मानी या रूमी विधि का प्रयोग किया था। कौन से युद्ध में? पानीपत के प्रथम युद्ध में। ठीक है, और ये जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था इसमें इब्राहिम लोदी का जो साथ दिया था वो ग्वालियर नरेश विक्रमाजीत ने दिया था, जिसकी युद्ध करते समय ही मृत्यु हो जाती है। किसने दिया था? ये ग्वालियर नरेश विक्रमा विक्रमाजीत ने दिया था। विक्रमाजीत ने इब्राहिम लोदी का साथ दिया था, लेकिन इसकी मृत्यु हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका सी आंसर सही है, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित बादशाहों में किसे कलंदर कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन आपका बाबर, B option Akbar, C option आपका हुमायूं और डी ऑप्शन है शाहजहां। तो इसमें जो सही आंसर है वो है ए, बाबर। इसके बारे में थोड़ा बता दूं तो जब पानीपत की विजय होती है तो विजय के बाद बाबर ने काबुल और बदख्शां में रहने वाले जो व्यक्ति थे उनको चांदी का एक सिक्का शाहरुखी दिया था। कौन सा सिक्का दिया था? शाहरुखी, शाहरुखी दिया था। और उसी उस ये जो जब ये देता है तो इसकी इसी उदारता के कारण इसको कलंदर के नाम से संबोधित किया गया। ठीक है, तो बाबर होगा इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। तो ए ऑप्शन आपका बाबर इब्राहिम लोदी के मध्य, बाबर और राणा सांगा के मध्य, बाब शेरशाह सूरी और अकबर के मध्य, और डी ऑप्शन है हुमायूं और इब्राहिम लोदी के मध्य। तो इसके बारे में बताई मैंने, बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत के प्रथम युद्ध ने लोदी वंश की रीढ़ की हड्डी ही तोड़ दी तथा इसके परिणाम स्वरूप बाबर के नियंत्रण में एक बहुत बड़ा भूभाग आ गया। वह भूभाग फैला था। ए ऑप्शन आपका पंजाब और मुल्तान तक, बी ऑप्शन है दिल्ली और आगरा तक, सी ऑप्शन है आपका बंगाल और बिहार तक, और डी ऑप्शन है सिंध और पंजाब तक। तो कहाँ से कहाँ तक फैला था? इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा, दिल्ली और आगरा तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर ने राणा सांगा को किस प्रसिद्ध युद्ध में पराजित किया? ए ऑप्शन है पानीपत के युद्ध में, बी ऑप्शन है खानवा के युद्ध में, सी ऑप्शन है आपका चंदेरी युद्ध में और चंदेरी के युद्ध में, और डी ऑप्शन है घाघरा के युद्ध में। तो किसमें पराजित किया था? खानवा के युद्ध में। और ये कब हुआ था खानवा का युद्ध? तो सोलह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस एडी में। ठीक है, और ये जो खानवा का युद्ध हुआ था, इसी युद्ध में बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। अक्सर एग्जाम में पूछता है, ध्यान रखना इसको आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ के किस राजा को 1527 में खानुआ के युद्ध में बाबर ने हराया था? ए ऑप्शन आपका राणा सांगा, बी ऑप्शन है उदय सिंह, सी ऑप्शन है मान सिंह और डी ऑप्शन है आपका राणा प्रताप। तो इसमें सही आंसर है आपका, इसमें आपका ए सही है होगा, राणा सांगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस युद्ध में बाबर ने जिहाद का उद्घोष किया, तमगा नामक कर समाप्त किया और युद्धोपरांत विजयी होकर गाजी की उपाधि धारण की? ए ऑप्शन आपका पानीपत का प्रथम युद्ध, बी ऑप्शन है खानवा का युद्ध, सी ऑप्शन है चंदेरी का युद्ध और डी ऑप्शन है आपका घाघरा का युद्ध। तो कौन सा युद्ध है? खानवा का युद्ध कब हुआ था? 16 मार्च 1527 को। 16 मार्च 1527 को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बादशाह का विरुद्ध धारण करने वाला प्रथम मुगल शासक कौन था? ए ऑप्शन आपका Babur, B option Akbar, C option Jahangir और डी ऑप्शन है औरंगजेब। तो कौन, किसने धारण किया था? तो बाबर ने। ठीक है, और ये इसके बारे में थोड़ा बता दूं तो ये बाबर ने जो बादशाह की उपाधि धारण की थी वो काबुल विजय के पश्चात। काबुल विजय कब हुआ था? पंद्रह सौ छः सात। काबुल विजय के पश्चात इसने बादशाह की उपाधि धारण की थी। और बाबर की उपाधि क्या थी? तो मिर्जा। इसकी जो उपाधि थी मिर्जा थी। और ये जो बादशाह है, ये बादशाह के बारे में थोड़ा बता दूँ तो ये बादशाह जो है ये एक पुरानी तुर्क उपाधि थी जिसे सबसे पहले गजनवी सुल्तान सुबुक्तगीन, सुबुक्तगीन और तैमूर के पुत्र शाहरुख ने धारण किया था, शाहरुख ने धारण किया था। और उसके पश्चात ये बाबर जो है, बाबर इसको धारण करता है। और ये जो बादशाह, अगर मान लो क्वेश्चन ये पूछता है कि बादशाह और सुल्तान में क्या अर्थ, क्या अर्थ था, तो इसके बारे में थोड़ा बता दूं तो देखो जो सुल्तान होता था, सुल्तान और खुदा के बीच में आपके खलीफा होते थे, लेकिन बादशाह के साथ ऐसा नहीं था, ये ध्यान रखना। ठीक है, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका ए आंसर सही है, बाबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुगल बादशाहों में किसका नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद था? तो A option Humayun, B option Babur, C option Akbar और डी ऑप्शन जहांगीर। तो किसका नाम था? ये आपका बी। इसका पूरा नाम क्या नाम, क्या नाम था इसका पूरा? जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, बाबर के बारे में थोड़ा और बता दूं तो देखो जो भारत में ताश का जो प्रचार हुआ था, ताश खेलते हैं ना, तो उसका भी जो प्रचार हुआ था वो आपके बाबर ने ही किया था। और ये जो बाबर था इसको उज्बेकी तुर्की भाषा का जनक भी माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूची एक का मिलान सूची दो से कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था आपका? 1526, खानवा का 1527, चौसा का पंद्रह सौ उनतालीस और कन्नौज 1540।
ये आप मैच कर लेना इसमें, यहाँ पे मैंने बता दिया आपको, ठीक है। इसमें आपका सी आंसर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न को तिथि क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। खानवा का युद्ध, दूसरा है पानीपत का प्रथम युद्ध, सी ऑप्शन है घाघरा का युद्ध और डी ऑप्शन है आपका चंदेरी का युद्ध। तो इसमें आपको मैच करना है, तो इसमें होगा आपका खानवा पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ है? 1526, यानी कि दो पहले हो जाएगा 1526। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526, दो, फिर उसके बाद खानवा का युद्ध 1527, दो एक किसमें होगा? डी ऑप्शन सही होगा इसमें। फिर आपका चंदेरी का युद्ध कब होता है? तो चंदेरी का युद्ध होता है उनतीस जनवरी 1528 को। सॉरी, ये चंदेरी का और ये घाघरा का, ये आपका 1529 में होता है। तो उसमें आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, डी ऑप्शन सही होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चगताई तुर्क शासन भारत में किस नाम से जाना जाता है? ए ऑप्शन आपका सैयद, बी ऑप्शन है खिलजी, सी ऑप्शन है मुगल और डी ऑप्शन है आपका लोधी। तो उसमें जो सही आंसर है वो है मुगल। थोड़ा मुगल के बारे में बता दूं तो देखो, जो मुगल है उसकी उत्पत्ति लैटिन शब्द मोंग से हुई है। मुगल की उत्पत्ति लैटिन शब्द मोंग से हुई, जिसका अर्थ बहादुर या महान होता था, ठीक है, बहादुर या महान। और मुगल की तुर्की में इसकी अगर बात करें तो चगताई नामक शाखा से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है मुगल की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सी आंसर सही है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो के साथ सही सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो ये ऑप्शन आपका पानीपत का प्रथम युद्ध ये कब हुआ था? तो 1526। द्वितीय युद्ध 1556। घाघरा का युद्ध कब होता है आपका? घाघरा का युद्ध 1529 और खानवा का 1527। तो उसमें आपका सही आंसर क्या होगा? ये तो मैंने बता दिया, आप ऐसे मैच कर लेना। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में और द्वितीय 1556, घाघरा का 1527, सॉरी घाघरा का 1529 है, घाघरा का 1529 और खानवा का 1527, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाबर के आक्रमण के समय विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? ए ऑप्शन आपका वीर नरसिंह, बी ऑप्शन है कृष्णदेव राय और सी ऑप्शन आपका राम राय और डी ऑप्शन है अच्युत राय। तो इसमें जो सही आंसर है वो है आपका बी, कृष्णदेव राय। इसके बारे में थोड़ा बता दूं तो बाबर ने कृष्णदेव राय को तत्कालीन भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताया। इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, जब हम संगम एज पढ़ रहे थे तो मैंने काफ़ी डिटेल में बताया था वहाँ पे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाबर ने तुजुक के बाबरी में भारत में कितनी जलवायु का वर्णन किया है? तो ए ऑप्शन आपका चार, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है पाँच और डी ऑप्शन है आठ। तो कितनी जलवायु का वर्णन किया है? तीन जलवायु का वर्णन कर, करता है बाबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में किस युद्ध में पहली बार तोपखाने का प्रयोग किया गया? ए ऑप्शन आपका पा, पानीपत का प्रथम युद्ध, बी ऑप्शन है पानीपत का द्वितीय युद्ध, सी ऑप्शन है आपका पानी तराई का द्वितीय युद्ध और डी ऑप्शन है खानवा का युद्ध। तो इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ए, पानीपत का प्रथम युद्ध। अच्छा, मान लो क्वेश्चन ये पूछ देता है कि ये जो पानी, इसमें जो पानीपत का प्रथम युद्ध है तो उसमें तोपखाने का प्रमुख कौन था? तो उस टाइम तोपखाने का जो प्रमुख था वो तुर्क तोपची उस्ताद अली था। उस्ताद अली, उस्ताद अली कुली, ये बाबर का तोपची था। पहले ये था, फिर बाद में कौन होता है? तो बाद में इसके बाद में हो जाता है मुस्तफ़ा तुर्क, इससे जुड़े जाता है। और इसके साथ ही बाबर के बारे में ये भी कहते हैं कि बाबर एशिया का प्रथम शासक था जिसने गोला बारूद का सफलतापूर्वक प्रयोग किया था। ठीक है, कब और किसके किसके मध्य हुआ था? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महान मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर ने अपना वंश से जोड़ा था। ए ऑप्शन है पिता के वंश से तैमूर, माता के वंश से चंगेज खान। बी ऑप्शन है पिता के वंश से चंगेज खान और माता के वंश से तैमूर, और सी ऑप्शन है पिता और माता के वंश से चगताई तुर्क, और डी ऑप्शन है पिता और माता के वंश से मंगोलियाई। तो इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ए, पिता के वंश से तैमूर। इसके बारे में थोड़ा बता दूं तो ये जो बाबर था वो पितृवंश यानी कि तैमूर की तरफ से, ये तैमूर का ये पांचवा वंशज था। पितृवंश से ये पांचवा वंशज था ये तैमूर का। और मातृवंश यानी कि चंग मातृ मातृ माता की तरफ से ये चंगेज खां से जुड़ा था, तो मातृवंश से ये चंगेज खां का चौदहवां वंशज था। पितृवंश से तैमूर का पांचवा और, और चंगेज का चौदहवां वंशज था। और जो बाबर था इसकी एक उपाधि और अन्य इसकी एक और उपाधि थी हजरत फिरदौस मकानी। हजरत, ये नोट कर लेना, आ सकता है एग्जाम में, हजरत फिरदौस मकानी, ये बाबर की उपाधि थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाबर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? ए ऑप्शन आपका काबुल, बी ऑप्शन है दिल्ली, सी ऑप्शन है आगरा और डी ऑप्शन है लाहौर। तो कहाँ पे इसकी मृत्यु हुई थी? आगरा में हुई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाबर की मृत्यु 26 दिसंबर 1530 ईस्वी में हुई और उसे आगरा के आराम बाग में दफनाया गया। बाद में शेर शाह के बाद में शेर शाह के शासनकाल के दौरान उसके शरीर को निम्नलिखित में से किस स्थान पर ले जाकर दफनाया गया? ए ऑप्शन आपका दिल्ली, बी ऑप्शन है फरगना, सी ऑप्शन है आपका काबुल और डी ऑप्शन है समरकंद। तो कहाँ पे इसको दफनाया गया था बाद में? इसको काबुल में दफनाया गया था। इसके बारे में थोड़ा बता दूं तो बाबर बाबर जो था उसको मालियों का मुकुट, मालियों का मुकुट और आजीविका ढूँढने वाला सैनिक कहा गया है। तो मान लो अगर कभी क्वेश्चन पूछ देता है कि मालियों का मुकुट किसे कहा गया है, तो ये आपके बाबर को कहा गया है, मालियों का मुकुट या राजकुमार। और दूसरा क्या कहा गया है? आज आजीविका ढूँढने वाला। ठीक है, तो ये बाबर से संबंधित जितने क्वेश्चन थे हो गया। और फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आपका हुमायूं का देखेंगे। अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करिएगा। इसकी प्लेलिस्ट बना दी, आप वहाँ से जाके पिछली वीडियोस देख लेना, सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Okay, thank you.